Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी इन दिनों हवाई उड़ान भरने के बजाय सड़क मार्ग का इस्तेमाल करने को मजबूर हैं क्योंकि जिस हेलीकॉप्टर में सवार होकर वो राज्य का दौरा कर रहे थे, अचानक गायब हो गया है। इस हेलीकॉप्टर को अजीत जोगी की पार्टी ने तीन माह के लिए लीज पर लिया था। पिछले पंद्रह दिनों तक लगभग 25 घंटे की उड़ान भरने के बाद यह हेलीकॉप्टर अचानक गायब हो गया। वह न तो अजीत जोगी की पार्टी को दिखाई दे रहा और नहीं पुलिस को। हेलीकॉप्टर को किराए पर लेने वाले पीयूष देशलहरा पिता प्रकाश देशलहरा ने दुर्ग सिटी कोतवाली में शिकायत दर्ज कराई है कि लगभग पंद्रह दिनों से यह हेलीकॉप्टर गायब हो गया है। शिकायतकर्ता ने पुलिस को कुछ दस्तावेज भी सौंपे हैं जिसमें पचहत्तर लाख रुपए में तीन माह के लिए हेलीकॉप्टर लीज पर जाने का मामला भी दर्ज है। आखिरी सवारी भी जोगी ने ही की। दस्तावेजों की जांच के बाद पुलिस के अफसरों ने पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी से पूछताछ के लिए समय मांगा है। दरअसल इस हेलीकॉप्टर का उपयोग अजीत जोगी ही कर रहे थे। आखिरी बार उसकी सवारी भी उन्होंने ही की थी। पुलिस ने हेलीकॉप्टर उपलब्ध कराने वाली एस एविएशन कंपनी ने दिल्ली के अफसरों से भी संपर्क साधा है। पुलिस को अंदेशा है कि हेलीकॉप्टर उपलब्ध कराने वाली कंपनी और उसे किराए पर लेने वाले पार्टी कार्यकर्ताओं के बीच विवाद की स्थिति तो नहीं है, क्योंकि हेलीकॉप्टर को उड़ाने वाला कोई पायलट ही होगा, कोई चोर या उठाईगीर नहीं। दूसरी ओर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रकाश देशलहरा के मुताबिक हेलीकॉप्टर ने आखिरी बार 18 दिन पहले रायपुर के स्टेट हैंगर में लैंड किया था। उनकी इस दौरान पायलट से भी बातचीत हुई थी। उनके मुताबिक उस पायलट ने छुट्टी में जाने की बात कही थी। इसके बाद एविएशन कंपनी ने जल्द दूसरा पायलट भेजने का आश्वासन दिया था। इस दौरान हेलीकॉप्टर वहीं खड़ा रहा। इसके बाद न तो पायलट आया और न ही हेलीकॉप्टर दिखाई दिया। नतीजतन उन्होंने गायब हेलीकॉप्टर की सूचना पुलिस से की और एफआईआर दर्ज करने की मांग की। छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी ने पखवाड़े भर तक इस हेलीकॉप्टर में सवार होकर राज्य के विभिन्न हिस्सों में लगभग दो दर्जन आम सभाएं की थीं। अगले तीन माह में सौ से ज्यादा आम सभाओं की योजना बनाई गई थी, लेकिन हेलीकॉप्टर के गायब हो जाने से अजीत जोगी का दौरा कार्यक्रम बुरी तरह से प्रभावित हो गया है। फिलहाल वो कभी सड़क मार्ग से तो कभी रेल मार्ग से ग्रामीण अंचलों का दौरा कर रहे हैं।